नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Be electrifighter में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं power factor और उसके करेक्शन के बारे में कि power factor क्या होता है, उसका करेक्शन कैसे किया जाता है और वो ये हमारे सिस्टम में वोल्टेज और करंट को कैसे अफेक्ट करता है, उसके बारे में पूरी बात करेंगे। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि power factor क्या होता है। तो power factor समझने के लिए मैं सबसे पहले एक एग्जाम्पल लेता हूँ बियर का, कि एक गिलास के अंदर हमने बियर भरी है, तो जो गिलास का साइज जो हमने लिया है इस गिलास का, वो साइज हमने इतना बड़ा लिया, जबकि हमारे जो बियर का लेवल है वो इसी जगह पे है। अब हमने जो गिलास का साइज लिया, मतलब कि ये हमारी पूरी पावर की डिमांड हो गई, यहाँ से यहाँ तक ये हमारी पूरी पावर की डिमांड हो गई। लेकिन जो हमारी एक्चुअल पावर जो यूज़ हुई है वो कितनी हुई है, जो एक्चुअल पावर मतलब एक्चुअल में गिलास कितनी यूज़ हुई है, हमारी जितनी बीयर भी वहाँ तक ही यूज़ हुई, उसके बाद तो ये पूरी फॉर्म है। तो ये हमारी जो डिमांड पावर में ये इतनी पावर हमारी वेस्ट हो गई, इसका कोई यूज़ नहीं हुआ। जस्ट ऐसे ही हमारा power factor होता है। देखिए कैसे होता है। देखिए जो हमारा power factor होता है वो होता है कि आपकी कितनी डिमांड पावर, मतलब आपकी कितनी अपर एंड पावर है वो आपके नीचे आएगी डिनोमिनेटर में, और आपकी कितनी पावर यूज करी है, मतलब कि ट्रू पावर कितनी थी वो आपकी ऊपर आएगी। मतलब कि ट्रू पावर और अपर एंड पावर का जो रेशियो होता है उसको हम बोलते हैं power factor. इसको हम डिनोट करते हैं कोस फाई से, इसको डिनोट हम pf से करते हैं और कोस फाई भी बोलते हैं। अब कोस फाई क्यों बोलते हैं? देखिए जो फाई है वो है जो वोल्टेज और करंट के बीच में जो फेज डिफरेंस है, उस लोड के लिए जो वोल्टेज और करंट फ्लो हो रहा है उसके बीच में जो फेज डिफरेंस है उसको हम फेज डिफरेंस को बोलते हैं फाई। उसका मैं आपको आगे उसमें समझाऊंगा कि ये फाई क्या होता है। जो फेज डिफरेंस है उसको हम बोलेंगे फाई, और उस फाई का जो कोस हम निकालेंगे, कोसाइन ऑफ फाई जो रहेगा, फेज डिफरेंस का जो कोसाइन रहेगा उसको हम बोलेंगे power factor. अब power factor का एक फॉर्मूला तो हमारा ये हो गया कि जो P वाट अपॉन वी है, मतलब कि true power upon apparent power. Second formula इसका ये भी होता है कि आपका जो रेजिस्टेंस है उस सर्किट का अपॉन उसका इम्पीडेंस, ये इसका दूसरा फॉर्मूला आप इसको बोल सकते हैं। अब power factor का कोई यूनिट नहीं होता है, सिर्फ ये क्योंकि एक ये एक नंबर ये रेशियो है तो उसका कोई यूनिट नहीं होता है, ठीक है। अभी हम बात करते हैं कि ये power factor हमारे सिस्टम में कैसे अफेक्ट करता है। तो हमने यहाँ पे एक ये सर्किट, मैंने ये इसका साइन वेव और कोसाइन वेव का डायग्राम बनाया। जैसे अगर हमारा प्योर रेजिस्टिव सर्किट है, ठीक है, प्योर रेजिस्टिव सर्किट में क्या होगा, आपका यूनिटी power factor रहेगा, क्योंकि उसमें कोस फाई का वैल्यू आपका वन रहेगा। मतलब कि क्या हो जाएगा, आपका जो P हो जाएगा वो V इंटू आई हो जाएगा। इसका मतलब ये आपका S के इक्वल रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपका रेजिस्टिव सर्किट है तो आपका cos फाई जीरो है, cos फाई वन है, तो उसमें आपको कोई रिएक्टिव पावर नहीं होगा, पूरा का पूरा ट्रू पावर रहेगा, वो अपारेंट पावर उसके इक्वल रह जाएगा। लेकिन जब भी आपका इंडक्टिव सर्किट आएगा, इंडक्टिव सर्किट का मतलब क्या हुआ कि आपका power factor वहाँ पे लेगिंग रहेगा। लेगिंग का मतलब क्या है कि जैसे आपका वोल्टेज इस टाइम पे शुरू हुआ और उसके कुछ देर बाद करंट ड्रॉ होना शुरू हुआ। क्यों? क्योंकि आपका इंडक्टेंस, देखिए जहाँ पे भी सर्किट में आपका इंडक्टर आ जाता है तो इंडक्टर का एक प्रॉपर्टी रहता है कि ये सडन चेंज ऑफ करंट को अपोज करता है। तो जहाँ पे इंडक्टिव सर्किट आ गया वहाँ पे वो क्या करेगा कि आपका power factor लेगिंग कर देगा, क्योंकि आपका करंट उस जगह लेग कर रहा है, वोल्टेज से लेग कर रहा है, क्योंकि पहले वोल्टेज इस टाइम पे, वोल्टेज जैसे ये जीरो इस टाइम पे शुरू हुआ, उसके कुछ देर बाद ये आपका करंट ड्रॉ होना शुरू हुआ, तो उसको हम बोलेंगे लेगिंग power factor. वैसे ही अगर आपका कैपेसिटिव सर्किट है तो उसमें क्या होगा, आपका लीडिंग power factor होगा। कैसे? उसमें आपका करंट पहले ड्रॉ होना शुरू हो गया, जैसे इसको हम थोड़ा पीछे बनाऊंगा तो आपका करंट जो टाइम है रेफरेंस ले रहे उससे कुछ देर पहले ड्रॉ होना शुरू हो गया, उसके बाद आपका वोल्टेज शुरू हुआ, तो उसको हम बोलेंगे लीडिंग power factor वाला सर्किट, ठीक है। अब कैपेसिटर की भी एक प्रॉपर्टी होती है, कैपेसिटर क्या करता है, सडन वोल्टेज चेंज को अपोज करता है। तो जैसे हम उसको ऑन करेंगे तो सडन वो वोल्टेज को स्टार्टिंग में अपोज करेगा, तो उसकी वजह से वोल्टेज थोड़ा लेट उसके अंदर अपेयर होगा। ये इस तरह से होता। अब क्या हुआ कि अब जैसे इसमें बात करेंगे, इसमें जो रेजिस्टिव सर्किट है उसमें हमारा वोल्टेज का लो और वोल्टेज और करंट का जो हाई है वो एक साथ आ रहा है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, आपका जो करंट और वोल्टेज का जो हाई और लो है वो अलग अलग टाइम पर आ रहा है। अब इसमें अगर दोनों मैक्सिमम रहेंगे 90 डिग्री पे, जैसे हम बात करें, इसमें अगर मैं इंस्टेंटेनियस पावर निकालूँ तो मैक्सिमम रहेगी, ठीक है। लेकिन इसमें अगर मैं वोल्टेज के पिक पे इंस्टेंटेनियस पावर निकालूँ तो उसमें मेरा करंट कम है तो वो पावर भी इतनी मैक्सिमम नहीं रहेगी। अब मैं करंट का पिक के ऊपर अगर मैं पावर निकालूँ तो उस टाइम मेरा वोल्टेज कम है, तो उस टाइम में भी मेरी पावर मैक्सिमम नहीं रहेगी। तो ऐसे टाइम पे हमारा जो लोड है उसको ज़्यादा करंट ड्रॉ करना पड़ता है। ज़्यादा करंट ड्रॉ क्यों करना पड़ता है? क्योंकि आपका वोल्टेज तो आपके जो सिस्टम है वो कांस्टेंट हो गया। आपका जैसे 230 वोल्ट पे अगर आपका कोई सिस्टम चल रहा है तो आपका वोल्टेज तो 230 वोल्ट हो गया, उसको आप बढ़ा नहीं सकते। लेकिन आपको उसी पावर को, उसको उतनी पावर जनरेट करने के लिए अगर आपको जो लोड है तो उसको उतनी पावर जनरेट करने के लिए करंट ज़्यादा ड्रॉ करना पड़ेगा। ये इसका डिसएडवांटेज रहता है जब power factor आपका कम हो तो। देखिए जैसे मेरा कोई 500 वाट का लोड है, ठीक है। अगर ये लोड रेजिस्टिव है तो क्या होगा, आपका power factor ज़ीरो रहेगा, तो आपका जो ट्रू पावर रहेगा वो हो जाएगा वी आई कोस फाई। आपका रेजिस्टिव है तो ये आपका वन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका वी आई इक्वल टू सीधा सीधा 500 वाट आ जाएगा। जैसे मान लो आपका 250 वोल्ट है तो आपका जो करंट रहेगा उस टाइम क्या रहेगा, 250 फिफ्टी इंटू टू एम्पेयर में आपका 500 वाट, मतलब 2 एम्पेयर करंट में आपका वो लोड चल जाएगा। लेकिन वही लोड अगर आपका वही लोड इंडक्टिव है, क्योंकि हमारा जो इंडस्ट्रीज़ में जो लोड रहता है वो ज़्यादातर इंडक्टिव ही रहता है, क्योंकि मोटर वगैरह जो रहते हैं ना, इसलिए हम जहाँ पे भी एग्जांपल लेते हैं तो इंडक्टिव लोड का ही एग्जांपल लेते हैं। अगर यही लोड आपका इंडक्टिव है तो क्या होगा, अगर आपका 500 वाट का लोड है, इंडक्टिव लोड होने की वजह से क्या होगा कि मान लो इंडक्टिव लोड होने की वजह से आपका जो power factor है पॉइंट सेवन है। अब आपको 500 वाट किसी उस मोटर को प्योर पूरे लोड पे चलाने के लिए 500 वाट की पावर की ज़रूरत है। तो 500 वाट के लिए आपको क्या चाहिएगा कि पी वो हो जाएगा आपका, जैसे 250 वोल्ट आपका उसमें वोल्टेज है और आई है और इंटू ज़ीरो पॉइंट सेवन आपका power factor हो गया। अब उस टाइम आपका जो करंट ड्रॉ करेगा वो कितनी करंट ड्रॉ करेगा, 500 अपॉन 250 इंटू ज़ीरो पॉइंट सेवन, मतलब कि टू अपॉन ज़ीरो पॉइंट सेवन, इसको मैं और कर लूँ तो बीस अपॉन सात, मतलब कि मोटा मोटा इसको मैं निकाल दूँ तो ये हो जाएगा मेरा अप्रोक्स 2.85 एम्पियर करंट। मतलब कि ये आपका जो ड्रॉ करेगा वो 2.85 एम्पियर करंट ड्रॉ करेगा। मतलब कि आपका जो जो पहले रजिस्टिव लोड होने पे आपका 500 वाट रजिस्टिव लोड होने पे आपका सिर्फ 2 एम्पियर ड्रॉ कर रहा था, उसी जगह अगर आपका इंडक्टिव लोड हो रहा है तो आपका वो सिस्टम ड्रॉ कर रहा है 2.85 एम्पियर, मतलब कि 85 एम्पियर करंट, 0.85 एम्पियर करंट आपका वो एक्स्ट्रा ड्रॉ कर रहा है। अब ये 0.85 करंट एक्स्ट्रा ड्रॉ कर रहा है तो उससे क्या इफेक्ट पड़ेगा। देखिए आपका जो कंडक्टर रहता है, आपका जो जिसमें सिस्टम में जो कंडक्टर लगा रहता है, वो कंडक्टर का साइज हम कैसे डिसाइड करते हैं, वो कंडक्टर का साइज डिसाइड करते हैं कि आपका उस कंडक्टर में करंट कितना फ्लो होगा। अब आपका power factor लो हुआ, power factor लो होने से क्या होगा कि आपका जो करंट है वो ज़्यादा ड्रॉ कर रहा है। अब करंट ज़्यादा ड्रॉ कर रहा है तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो आपका कंडक्टर का साइज भी चेंज होगा, क्योंकि आपका कंडक्टर अगर कंडक्टर अंडर साइज है, आपका करंट उसमें ज़्यादा ड्रॉ हो रहा है तो क्या होगा, कंडक्टर में हीटिंग बढ़ेगा। अब कंडक्टर में हीटिंग बढ़ेगा तो कंडक्टर के चलने का खतरा रहेगा। तो अभी हमें जैसे अगर हमें पता है कि हमारा power factor कम है तो उसके अकॉर्डिंग हमें क्या करना पड़ेगा, कंडक्टर को थोड़े ज़्यादा साइज़ का बनाना पड़ेगा ताकि वो जितना करंट उसमें ज़्यादा करंट फ्लो हो तो उसको विथस्टैंड कर जाए। अब कंडक्टर का अगर साइज़ बढ़ जाएगा तो हमारे सिस्टम का कॉस्टिंग बढ़ जाएगा, हमारा जो मोटर का डिजाइनिंग होगा उसमें भी करंट ज़्यादा ड्रॉ होगा, उसमें भी करंट ज़्यादा ड्रॉ होगा तो उसमें भी हमारा जो करंट है, करंट ज़्यादा होने से उसमें से कंडक्टर का साइज ज़्यादा हो जाएगा। अब कंडक्टर का साइज ज़्यादा हो जाएगा, प्लस सेकंड थिंग जो हमारा अपरेंट पावर है, जो वी ए पावर है, वो क्या होगा, वो अपना वोल्टेज इनटू करंट रहता है। अब यहाँ पे अपना करंट 2.85 है, मतलब आपका जो वी ए है वो अप्रोक्स अप्रोक्स मान ले तो 285 अप्रोक्स अप्रोक्स हमारा हो जाएगा 710 वी ए अराउंड रहेगा। जैसे इसके अकॉर्डिंग मैंने एक, एक एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं किया है, तो 710 मतलब कि आपका जो उसको डिज़ाइन करना पड़ेगा वो इतने पावर के अकॉर्डिंग डिज़ाइन करना पड़ेगा, तो वो एक तरह से आपका जो कॉस्टली आइटम हो जाएगा। तो इस टाइम पे हमें क्या करना पड़ता है, अब हमें अगर इसको हमें सही करना है तो उसके लिए हमें क्या, हमारे पास दो ऑप्शन है, या फिर तो हम करंट ज़्यादा ड्रॉ कराएं उतनी पावर जनरेट करने के लिए, या हम दूसरा कर सकते हैं कि उसका जो power factor उसको इम्प्रूव कर दें। क्योंकि power P actual power equal to क्या हमारे पास वी आई कोस फाई। अब वोल्टेज तो हमारा फिक्स है जो 230 वोल्ट या 2 जो भी हमारे सिस्टम में आता है वो 230 वोल्ट। अब हमारा जो करंट है उसको चेंज कर सकते हैं या फिर हम कोस फाई को चेंज कर सकते हैं। अब करंट अगर हम उसको ज़्यादा चेंज करेंगे तो हमारा करंट अगर ज़्यादा ड्रॉ करेंगे तो हमारे जो लॉसेस बताए वो हो रहा है। अब हम क्या कर सकते हैं, कोस फाई को इम्प्रूव कर सकते हैं। कोस फाई को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं कि जो हमारा 0.7 है कोस फाई, अगर इसको हम 1 के इक्वल लेके आ जाए, मतलब यूनिटी power factor लेके आ जाए, तो हमारा जो करंट है वो कम ड्रॉ करेगा। अब यूनिटी power factor पे लाने के लिए हमें क्या-क्या मेथड यूज़ करने पड़ते हैं उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, power factor इंप्रूव करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं capacitor bank, ठीक है। अब capacitor bank का मैं आपको एक, एक, एक वो एक जो डायग्राम है जो आपने पढ़ा होगा या नहीं पढ़ा होगा तो मैं आपको बता देता हूँ। जो आपका ये आपका वोल्टेज है, ठीक है, तो आपकी जो पावर रहेगी जो ये रेजिस्टिव सर्किट के लिए, ये इंडक्टिव सर्किट के लिए, ये कैपेसिटिव सर्किट के लिए, ठीक है, जो आपकी पावर रहेगी अगर प्योर रेजिस्टिव है तो आपका जो करंट रहेगा वो उसी फेज एंगल पे रहेगा, ठीक है, मतलब इन दोनों के बीच में फेज एंगल जीरो रहेगा। अगर आपका लोड इंडक्टिव है तो उस टाइम क्या रहेगा, जो करंट का जो फेज एंगल रहेगा वो करंट 90 डिग्री लेग करेगा वोल्टेज के साथ, 90 डिग्री, ठीक है। अगर आपका कैपेसिटिव है तो ये आपका क्या करेगा, 90 डिग्री लीड करेगा। सॉरी, अभी मैंने यहाँ पे उल्टा बना दिया, यहाँ आपका सी रहेगा, यहाँ आपका एल रहेगा। तो जो आपका कैपेसिटिव रहेगा उसमें हमारा करंट 90 डिग्री लेड करेगा और जो हमारा इंडक्टिव रहेगा उसमें 90 डिग्री लेग करेगा। तो अभी हमें क्या करना है कि जितना ये लेग कर रहा है उतना ही अगर हम कैपेसिटेंस लगा दें तो ये हमारा power factor इंप्रूव हो जाएगा, क्योंकि इससे ये कैंसिल कर देगा तो हमारा जो ड्रॉ होगा वो इसके अकॉर्डिंग हमारा V into I draw होगा। तो इसी के लिए हम लगाते हैं हमारे सर्किट में कैपेसिटेंस। इसका मैं दूसरा एग्जांपल भी बताऊं तो जैसे हमारा जो P रहता है, P जो रहेगा वो रहेगा हमारा V square upon Z, ऐसा बोल सकते हैं। अब Z जो रहता है उसको हम बोलते हैं इम्पीडेंस। Z equal to क्या होता है हमारा R square plus X square. अब आपका जो X है, X equal to क्या होता है आपका X L minus X C, ठीक है। अगर आपका जो इंडक्टेंस है उसके बराबर ही अगर हम XC कर देंगे तो आपका X जो हो जाएगा वो ज़ीरो हो जाएगा, है ना, X zero हो जाएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हमारा जो उसके पैरेलल में हमारा जो सर्किट है, जो मोटर है, जो लोड है, उसके पैरेलल में हम जोड़ देंगे capacitor bank उसी VAR रेटिंग का, ताकि जितनी रिएक्टिव पावर जो मोटर की वजह से, इंडक्टिव लोड की वजह से बन रही है, उतनी रिएक्टिव पावर को कैपेसिटर उसको कंपनसेट कर दे। सेकंड इसका ऑप्शन है synchronous condenser का। synchronous condenser का मतलब होता है कि जो सिंक्रोनस मोटर है उसको हम चला रहे हैं नो लोड पे, synchronous motor on no load. देखिए सिंक्रोनस मोटर की एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर हम उसको, उसका जो फील्ड वाइंडिंग है उसको अगर हम अंडर एक्साइटेड करेंगे तो वो लेगिंग power factor जनरेट करेगा, ठीक है। और अगर उसको हम ओवर एक्साइटेड करेंगे फील्ड वाइंडिंग को तो वो हमारा जनरेट करेगा लीडिंग power factor. तो उसके अकॉर्डिंग हम सिंक्रोनस उसके साथ नो लोड पे synchronous condenser कनेक्ट कर देंगे हमारे सिस्टम के साथ। तो क्या होगा उससे, अगर हमारा power factor लेगिंग में है तो हम क्या करेंगे उसको ओवर एक्साइटेड करके चलाएंगे ताकि हमारा power factor लीडिंग में आ जाए, क्योंकि जो लेगिंग में power factor उसको कंपनसेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें power factor लीडिंग में बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें ओवर एक्साइटेड करना पड़ेगा, तो हमारा power factor अप्रोक्स यूनिटी के इक्वल आ जाएगा। ये हमारा दूसरा मेथड है synchronous condenser. अब नो लोड का मतलब ये है कि उसका जो शाफ्ट है, उसका जो रोटर है, उसकी शाफ्ट पे कोई भी लोड कनेक्ट नहीं है, इसका मतलब ये होगा, ठीक है। अभी आपका थर्ड ऑप्शन है phase advancer का। phase advancer कैसे काम करता है, देखिए phase advancer का मतलब कि जो आपका जो इंडक्टर, जो आपका सॉरी जो आपका मोटर है, इंडक्शन मोटर, उसका जो रोटर है, उसके रोटर सर्किट में हम क्या कर देते हैं, उसकी जो रोटर सर्किट की जो फील्ड वाइंडिंग है उसको ओवर एक्साइटेड कर लेते हैं।
जैसे हम synchronous condenser में कर रहे हैं ओवर एक्साइटेड, वैसे ही उसकी जो रोटर की जो वाइंडिंग है उसको हम ओवर एक्साइटेड कर लेते हैं। तो ओवर एक्साइटेड होने की वजह से क्या होगा, वो लीडिंग power factor जनरेट करेगा, उसकी वजह से हमारा जो power factor है वो अप्रोक्स यूनिटी पे आ जाएगा। ये हमारे पास तीन ऑप्शन होते हैं power factor इंप्रूव करने का। तो उसमें कैपेसिटर सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है और उसके बाद हमारा सिंक्रोनस जो मोटर है उसको यूज़ किया जाता है। और अगर कोई मोटर का डिज़ाइन और phase advancer के, के लिए किया गया उसके पर्पज़ के अकॉर्डिंग, तो हम phase advancer भी यूज़ करते हैं। तो इस तरह से हमारा ये पूरा power factor का है। तो आई होप आपको ये वीडियो पूरा क्लियर हो गया है power factor के बारे में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, Share करें, अपने फ्रेंड के साथ Share करें और इस चैनल को Subscribe करें ताकि आपको और भी ऐसे ही अच्छे वीडियो मिलते रहें। धन्यवाद।